Hi friends, Kareena Kapoor Bollywood की टॉप एक्ट्रेस में से एक हैं। Kareena Kapoor एक ऐसी एक्ट्रेस हैं कि जब वो फिल्मों में किसी भी एक्टर के साथ आए, चाहे वो Kareena Kapoor से उम्र में बड़ा हो या छोटा हो, Kareena Kapoor की जोड़ी एक्टर्स के साथ हमेशा जम ही जाती है। वेल, और Bollywood इंडस्ट्री में तो Kareena Kapoor लगभग हर एक एक्टर के साथ काम कर ही चुकी हैं, पर आज तक Kareena Kapoor ने कभी भी साउथ इंडस्ट्री में काम करने का इंटरेस्ट नहीं दिखाया है। वेल, Bollywood के कई एक्टर्स ऐसे भी हैं जो साउथ की फिल्मों में छोटा सा रोल भी पाने के लिए तैयार हैं, पर Kareena Kapoor का साउथ फिल्मों में इंटरेस्ट ज़ीरो है। ये हम नहीं बल्कि Kareena Kapoor ने ही अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि मुझे नॉन हिंदी फिल्मों में काम करने में ज़ीरो इंटरेस्ट है, फिर चाहे वो हॉलीवुड फिल्म्स हो या साउथ की ही कोई फिल्म क्यों ना हो। Kareena Kapoor का कहना था कि वो सिर्फ हिंदी फिल्मों में ही काम करेंगी। और अब Kareena Kapoor को लेकर एक ऐसी खबर आ रही है जिसे सुनकर यही कहा जा सकता है कि Kareena Kapoor ने जो नॉन हिंदी फिल्मों में काम करने के लिए मना किया था और अब वो जो कह रही हैं, ये बयान तो बिल्कुल ही उलट है। वेल, अब रिपोर्ट्स में ये आया है कि Kareena Kapoor साउथ की एक बहुत ही बड़ी फिल्म में काम करने वाली हैं और उनके ऑपोजिट हीरो होंगे साउथ के superstar Prabhas. शायद अब वक्त के साथ साथ Kareena Kapoor को ये समझ आ गई है कि अब साउथ फिल्मों का ही बोलबाला है और Bollywood की फिल्में तो हमेशा धूल ही चाटती रह जाएंगी। वेल, इसीलिए शायद Kareena Kapoor, जिन्होंने मना किया था कि मैं साउथ की फिल्मों में कभी काम नहीं करूंगी और उन्हें साउथ के हीरोज़ में भी ज़ीरो इंटरेस्ट था, पर अब जाकर उन्होंने साउथ की फिल्मों में काम करने के लिए हामी भर दी है। Prabhas के साथ already Bollywood actress Deepika Padukone एक फिल्म में काम कर रही हैं जिसका नाम है Project K, और अब Kareena Kapoor का भी नाम सजेस्ट किया गया है Prabhas की दूसरी फिल्म के लिए जो कि है Spirit. संदीप वंगा रेड्डी, जिन्होंने Kabir Singh और Arjun Reddy फिल्म बनाई, वहीं इस फिल्म Spirit को डायरेक्ट करने जा रहे हैं और उन्होंने अब इस फिल्म Spirit के लिए Kareena Kapoor को अप्रोच किया है। तो अगर सब कुछ ठीक रहा, Prabhas और करीना की जोड़ी हमें इस फिल्म में देखने को मिलेगी। वेल फ्रेंड्स, क्या आप भी इस जोड़ी को पहली बार बड़े पर्दे पर एक साथ देखना चाहते हैं तो हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए। और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.